हे गाइस, मैं हैप्पी manga TV पर आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो गाइस, पिछले एपिसोड के लास्ट में हम लोगों ने देखा था कि सुन बड़े आराम से अपने रूम के अंदर सो रहा था, पर तभी लीजुयान उसे कॉल करते हुए चिल्लाकर उसे कहता है कि तुमने अभी टीचर फेंगवी के होमवर्क को नहीं देखा जो कि उन्होंने थोड़ी देर पहले अभी भेजा है। ये सुनकर जावन अपने फोन में अपने असेसमेंट को देखने लगता है, तो जहाँ पर उसे ये पता चलता है कि फॉरबिडन सिटी के अंदर उन लोगों को टेन ब्राउन मॉन्स्टर्स को मारना है। ये देखकर जावन लीजुयान से पूछता है क्या ये ना फॉरबिडन सिटी, क्या तुम ये पूरी तरह से श्योर हो कि ये कोई खतरनाक डायमेंशनल फील्ड नहीं है? तो लीजुयान उसे बताता है कि नहीं, ये कोई भी खतरनाक जगह नहीं है, बस असल में यहाँ पर किसी भी तरीके की कंपेनियन बीस्ट को इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, इसलिए यहाँ पर बहुत ज्यादा मुश्किल होती है। जिसके बाद अब हमें फॉरबिडन सिटी का एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सुयन और लीजुयान लेजेंडरी रैंक के ब्राउन बीस्ट से लड़ रहे थे, जहाँ पर उन दोनों को इस मॉन्स्टर से लड़ने में बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही थी और जावन उसके चेहरे को पकड़कर उसके चेहरे को खींचता है और वही लीजुयान अपने पावर्स की मदद से उसके पैरों के ऊपर अटैक करता है। पर लीजुयान बहुत सारे अटैक करने के बाद भी उससे कहता है आखिर मेरे इतने ज्यादा अटैक करने के बाद भी ये अभी तक पूरी तरह से ठीक क्यों है। जो कहते हैं वो अपने इमॉर्टल वॉर गॉड का इस्तेमाल करता है और उसके ऊपर अटैक कर देता है, पर इस अटैक से भी उस मॉन्स्टर के ऊपर ज्यादा असर नहीं होता और इसकी वजह से लीजुयान पीछे की तरफ फेंका जाता है। ये देखकर वो कहता है कि इसका डिफेंस बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और वही दूसरी तरफ जावेन अपने कट स्टार क्यू सोर्ड का इस्तेमाल करता है, उसके ऊपर स्लैशेस लगाने की कोशिश करता है। इस अटैक की वजह से उस मॉन्स्टर के ऊपर थोड़ा सा इफेक्ट पड़ता है। ये देखकर लीजियन भी चिल्लाते हुए कहता है कि जावेन ये अटैक उसके ऊपर काफी ज्यादा इफेक्टिव है, इसलिए इसी तरीके से उसके ऊपर अटैक करते हुए उसे मार दो। पर अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि जावेन वहाँ से भागते हुए लीजियन से कहता है कि मेरे सारे के सारे अटैक्स और एनर्जी पूरी तरह से खत्म हो चुकी है और जो अटैक मैंने अभी किया था वो मेरा आखिरी अटैक था। ये देखकर लीजियन की जान हलक में आ जाती है और वो चिल्लाते हुए कहता है क्या, जिसके बाद वो दोनों ही वहाँ से निकल कर बाहर आ जाते हैं और लीजियन की हालत बहुत ज्यादा खराब थी और वो उससे कहता है कि टीचर फैंग ने इन्फॉर्मेशन देते हुए ये नहीं कहा था कि इन ब्राउन मॉन्स्टर्स के एट्रीब्यूट काफी ज्यादा एवरेज है, पर ये देखकर तो ऐसा लगता है कि ये किसी आयरन बोल्ट की तरह है और ये बहुत ज्यादा हार्ड है। पर वहाँ पर जावेन को फिर से एक डंजन मार्क मिल गया था जिसकी वो फोटो ले रहा था और ये लेते हुए वो कहता है कि कुछ भी हो पर फिर भी मुझे यहाँ एक डंजन मार्क तो मिल गया जिसको ढूंढना मेरे लिए काफी आसान था। पर लीजुयान जावेन का ध्यान दूसरी तरफ देखते हुए उससे कहता है जावेन क्या तुम मेरी बात को सुन भी रहे हो, ये मिशन बहुत ज्यादा हार्ड है और हम लोग यहाँ पर हमारे कंपनी बीस्ट को भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। जिसके बाद जावेन के घर आने के बाद का सीन होता है जहाँ पर जावेन अपने खून को बर्बाद करते हुए फॉरवर्ड सिटी का एनालिसिस कर रहा था, जहाँ पर वो उस मॉन्स्टर से काफी बार हारने के बाद कहता है यहाँ पर इस मॉन्स्टर से काफी बार हारने के बाद कम से कम आखिरकार मुझे यहाँ पर इसकी वीकनेस के बारे में पता चल चुका है। जो कहते हैं वो जंप करके उस मॉन्स्टर के ऊपर आ जाता है और वहाँ पर हमें उस मॉन्स्टर की पीठ को दिखाया जाता है जहाँ पर जावन उसके ऊपर प्रेशर डालता है, जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर वहीं के वहीं हार कर गिर जाता है। और फिर उस मॉन्स्टर को मार देने के बाद जावन कहता है कि इन ब्राउन मॉन्स्टर को मूवमेंट करने के लिए इनर एनर्जी की जरूरत होती है जिसकी मदद से ये अपने अटैक और डिफेंस को इस्तेमाल कर सकते हैं। पर अगर यहाँ पर ब्राउन मॉन्स्टर की एनर्जी की फ्लो को ही तोड़ दिया जाए तो ये लोग यहीं पर पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं और यही इनके एक वीक पॉइंट है कि बहुत सारे टेस्ट देने के बाद मुझे ये समझ में आ गया है इन ब्राउन मॉन्स्टर के ऊपर एक मार्क होता है जिसको पूरी तरह से तबाह करने पर ये सब मारे जाते हैं। पर यहाँ पर जितने भी मॉन्स्टर्स हैं उनके वीक पॉइंट अलग अलग जगह पर है।
जिसके बाद वो परेशान होते हुए आगे कहता है, अगर एक मॉर्टल यहाँ पर इस ब्राउन मॉन्स्टर को मारना चाहे तो यहाँ पर उसको इस तरीके से किसी मॉन्स्टर को हराने के लिए तो बहुत ज्यादा दिक्कत आएगी। जिसके बाद सीन शिफ्ट होकर फिर से सनसेट कॉलेज के ऊपर आ जाता है, जहाँ पर लीजुयान के पास एक नोटिफिकेशन आती है। जाओ ने यहाँ पर लीजुयान को वो फाइल सेंड करी थी जहाँ पर उसने उस मॉन्स्टर की वीक पॉइंट के बारे में बताया था। लीजुयान की हालत बहुत ज्यादा खराब थी और वो पूरी की पूरी बॉडी के ऊपर मरहम पट्टी करवा कर बैठा हुआ था। वो उस फाइल को देखकर कहता है कि आखिर ये क्या है, पर जब वो उस फाइल को चेक कर लेता है तो वो सोते हुए जाओ को जगाते हुए कहता है कि सच में जाओ आज मैंने उस मॉन्स्टर को हरा दिया। ये देखकर जाओ को कॉन्ग्रेचुलेट करता है और लीजियन उससे आगे कहता है, जाओ सच में तुम बहुत ज्यादा कमाल के हो, यहाँ पर तुम्हारी फाइल के अकॉर्डिंग मैंने काम किया जिसकी वजह से मैंने अकेले इस मॉन्स्टर को यहाँ पर हरा दिया। पर साथ ही वो जाओ से आगे कहता है कि जो स्ट्रेंज सी फाइल आज तुमने मुझे वो भेजी थी वो बहुत ज्यादा डिटेल में थी, पर जाओ आखिर वो फाइल तुम्हें कहाँ पर मिली? तो जावन उसकी बात सुनने के बाद कहता है कि ये सब छोड़ो, पर एक मॉर्टल वहाँ पर मॉन्स्टर को मारने के लिए उसको बहुत ज्यादा एफर्ट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, पर अब इस सब के बाद वो भी बड़े आराम से उस ब्राउन मॉन्स्टर को मार सकता है। पर साथ ही वो उससे आगे कहता है, क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि इंटेल यहाँ पर बेची जा सकती है? तो लीजियन मुस्कुराते हुए कहता है कि जरूर, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, इसकी वजह से तुम बहुत ज्यादा अमीर हो जाओगे। जिसके बाद सीन शिफ्ट होकर एक लड़की के ऊपर आ जाता है जहाँ पर जावन और लीजियन दोनों उसके सामने खड़े हुए थे और वो लड़की जावन से पूछती है, क्या रेड स्ट्रेटेजी? पर क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि इस मिशन को पूरा करने के लिए एक रेड स्ट्रेटेजी बनाने की जरूरत भी है? जो कहते हुए वो लड़की यहाँ पर दोनों को होमवर्क बताते हुए कहती है, यहाँ पर टीचर ने केवल इस मिशन को पूरा करने के लिए टेन ब्राउन मॉन्स्टर्स को मारने का कहा है और इमोर्टल रैंक के ब्राउन मॉन्स्टर्स भी ब्राउन मॉन्स्टर्स ही होते हैं। ये सुनकर लीजुयान और जावन दोनों ही हैरान हो जाते हैं और कहते हैं, क्या ब्राउन रैबिट? जिसके बाद लीजुयान की हालत देखने लायक होती है और जावन जल्दी से अपने होमवर्क को चेक करने लगता है, क्योंकि यहाँ पर ये दोनों ही लेजेंडरी रैंक के बीस्ट को मारने में लगे हुए थे, पर बाकी के स्टूडेंट पहले ही ब्राउन रैबिट्स को मारकर अपने इस मिशन को पहले ही कंप्लीट कर चुके थे। सच में इन दोनों की हालत बहुत ज्यादा खराब होती है और इन दोनों का ही पोपट बन जाता है और इन दोनों की हालत यहाँ पर खराब होने के साथ ही ये पार्ट यहीं पर खत्म हो जाता है। I hope आप लोगों को ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा और ऐसी एक्साइटिंग वीडियोस के लिए अपने चैनल manga TV को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।